उत्तराखंड सचिवालय में एक बार फिर से अधिकारी और कर्मचारी आमने सामने हैं। सचिवालय संघ ने कर्मचारियों के शोषण को लेकर आंदोलन की चेतावनी तक दे डाली है। दरअसल मामला सचिवालय कर्मचारियों के ट्रांसफ़र का है।
देखिए, जिस तरह से सचिवालय में विगत दिनों से जो माहौल चल रहा है और अनुभागों पर जो एक कुठाराघात किया जा रहा है, कहीं ना कहीं गलत फीडबैक माननीय मुख्यमंत्री जी को दिया जा रहा है और सचिवालय कर्मचारियों को टारगेट करने का प्रयास जो किया जा रहा है, उस संबंध में सचिवालय संघ के तमाम सदस्यों में एक आक्रोश, असंतोष उत्पन्न हुआ है और कहीं ना कहीं ये बैठक जो हो रही है, इस बैठक के माध्यम से ये तय किया गया कि किस प्रकार से इस तरह के जो गलत फीडबैक्स हैं उन पर अंकुश लगाया जाए और जिस तरह से सचिव अभी हालिया सचिव पीडब्ल्यूडी की जो कार्यशैली रही, पूरे अनुभाग को समर्पण करने की जो कार्रवाई रही, कहीं ना कहीं ये नियम विरुद्ध एक कार्रवाई की गई है और सचिवालय प्रशासन विभाग के आदेशों को दरकिनार करते हुए बिना किसी ठोस कारण के विहित कारण इंगित किए ये ट्रांसफ़र किए गए हैं। दूसरा, ट्रांसफ़र पॉलिसी ट्रांसपेरेंट हो, तीन साल की क्राइटेरिया सभी कर्मचारियों अधिकारियों के लिए अनिवार्य हो, बाध्यकारी हो और किसी भी प्रकार से तीन साल से ऊपर के लोगों के लिए ट्रांसफ़र पोस्टिंग में कोई राजनीतिक हस्तक्षेप ना हो सचिवालय सेवा के उन अधिकारी कर्मचारियों के लिए। इस पर विचार मंथन चल रहा है और निकट भविष्य में अभी तीन तारीख को, तीन अगस्त को, तीन सितंबर को सचिव A P A C S Radha Jodi madam के साथ इस संबंध में एक विस्तृत बैठक होगी और तमाम मैसेज जो सर, सरकार को जाना है, संदेश जो जाना है, वो सचिवालय संघ की तरफ से जाएगा।
अब सचिवालय संघ ने साफ तौर पर ऐलान कर दिया है कि अगर अधिकारियों का यही रवैया रहा तो वो एक बार फिर आंदोलन के लिए मजबूर होंगे। देहरादून से Newz Studio के लिए सौरभ सिंह बिष्ट की रिपोर्ट।